Audio Jungle. Audio Jungle.
अब Register के बारे में देख लेते हैं कि ये क्या होता है। Registers are the temporary storage location in CPU for program execution. Register CPU में एक टेम्पोरेरी स्टोरेज बनाते हैं जिससे डाटा कुछ समय के लिए वहां पर रोक सके। The minimum set of registers required for von Neumann machines. Von Neumann machine के लिए आवश्यक Register का सेट। ये पांच रजिस्टर्स और इनके बारे में लिखा हुआ है। कम से कम इतने रजिस्टर्स वॉन न्यूमान मशीन के लिए आवश्यक होते हैं। अब इनको एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले Accumulator Register यानी एसी, शॉर्ट में इसको एसी बोलते हैं। This register is use to store data temporarily for computation by ALU. ALU के द्वारा कंप्यूटेशन के लिए यानी एएलयू के द्वारा गणना के लिए यह कुछ समय के लिए डाटा Store करता है। AC is considered to contain one of the operands. यह एक समय पर एक ऑपरेंड को Store कर सकता है। The result of computation by ALU is also stored back to AC. Arithmetic logic unit द्वारा गणना का परिणाम वापस एसी यानी Accumulator Register में ही Store किया जाता है। It implies that the operand value is overwritten by the result. इसका तात्पर्य यह है कि परिणाम द्वारा ऑपरेंड्स का मान ओवरराइट किया गया है। अब पढ़ते हैं Memory Address Resister यानी एमएआर के बारे में। It specifies the address of memory location from which data or instruction is to be accessed, read operation, or to which the data is to be stored, write operation. यह मेमोरी लोकेशन का पता निर्दिष्ट करता है जिससे डेटा या निर्देश को एक्सेस किया जाना है, यानी मेमोरी से कुछ पढ़ना, मेमोरी रीड करना कि उसमें कहाँ क्या है, या जिसमें डेटा Store किया जाना है, यानी किस स्थान पर डाटा को Store किया जाना है, यानी write operation. Memory address register, इसके बारे में थोड़ा और पढ़ते हैं। मेमोरी के आगे इसमें एड्रेस नाम लिखा है, तो इसका मतलब क्या है कि ये एड्रेस स्पेसिफाई करता है कि मेमोरी में कहाँ पर इंस्ट्रक्शन है, कहाँ पर डाटा है, कहाँ से लेना है, तो ये सारी चीज़ें Memory Address Resister करता है। Memory Address Register मेमोरी में से डाटा और इंस्ट्रक्शंस को फेच करके सीपीयू को बताता है कि डाटा मेमोरी के इस स्थान पर है और यहाँ से डाटा को उठाना है। अब पढ़ते हैं एमबीआर Register के बारे में। Memory buffer register, it is a register which contains the data to be written in the memory यानी राइट ऑपरेशन, और it receives the data from the memory यानी रीड ऑपरेशन। इसमें एक वर्ड यूज हुआ है कंटेन्स द डाटा, ये चीज़ इसमें मेन है।
और ऊपर वाले Register में क्या था, उसमें लोकेशन थी यानी एड्रेस, उसमें एड्रेस Store होता था। Memory Address Resister मतलब वो एड्रेस का पता लगाता था कि डाटा कहाँ पर है। और ये जो एम बी आर है यानी Memory Buffer Register, ये मेमोरी से डाटा को ला करके Store करता है जिसको एग्जीक्यूट करना है, यानी जिन इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना है और जिन पर काम करना है और जिनका प्रोसेस ए एल यू द्वारा किया जाना है। अब Program Counter Register यानी पी सी Register के बारे में देखते हैं कि इसका क्या काम होता है।
It keeps track of the instruction that is to be executed next, that is after the execution of an ongoing instructions. यह उस निर्देश का ट्रैक रखता है जिसे आगे निष्पादित किया जाना है, अर्थात चल रहे निर्देश के निष्पादन के बाद अन्य इंस्ट्रक्शन। मतलब कि ये एक ट्रैक रिकॉर्ड रखता है कि एक इंस्ट्रक्शन के बाद दूसरा कौन सा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है, उसका एड्रेस पहले से ही पता करके रखता है और वो एड्रेस Register में भेज देता है। फिर एड्रेस Register वहाँ से उस एड्रेस को फेच कर लेता है, सीपीयू को बताता है और सीपीयू फिर एमबीआर Register के माध्यम से उसे Store कर लेता है। फिर सीपीयू एमबीआर Register के माध्यम से उसमें जो भी डाटा और इंस्ट्रक्शन होता है उसको Store कर लेता है और फिर वह उसे Instruction Register में देता है। Instruction Register अभी पढ़ेंगे कि Instruction Register क्या होता है। फिर Instruction Register उसको एक्यूमुलेटर में अंकगणितीय और लॉजिकल कार्यों को करने के लिए देता है, जो एएलयू के पास वाला Register होता है, और वहीं पर सारे अंकगणितीय और लॉजिकल कार्य किए जाते हैं, यानी एग्जीक्यूशन वहीं पर होता है। उसके बाद में फिर फिर से जहाँ जहाँ से आया था वहीं वहीं से वापस भेज दिया जाता है। अब पढ़ते हैं Instruction Register के बारे में। Here the instructions are loaded prior to execution. यहाँ निर्देश एग्जीक्यूशन से पहले लोड किए जाते हैं। अब इस चित्र के माध्यम से समझेंगे कि इंस्ट्रक्शन कैसे एग्जीक्यूट होते हैं, कैसे कहाँ से आते हैं, क्या-क्या इनका प्रोसेस होता है और एएलयू कैसे इसको एग्जीक्यूट करता है। सबसे पहले इस चित्र के ऊपर जो कमेंट दी हुई हैं उनको पढ़ लेते हैं, उसके बाद में फिर मैं बताऊंगा कि ये कैसे क्या-क्या इसका प्रोसेस है। All representations are in decimals. सभी अंकों को दशमलव नंबर में दर्शाया गया है, बल्कि वास्तव में ये सब बाइनरी अंकों में होते हैं। इस चित्र में मेमोरी का साइज 16 बिट दिया हुआ है। The number of memory location is 16। 0 से 15 तक, 1 से 15 तक ये और 0 वाली मिलाकर सोलह, 16 सेल हैं। और ये 16 सेल जो हैं ये हमारी मेमोरी लोकेशंस हैं जिनमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं। वास्तव में मेमोरी जो रैम होती है वो एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी ऐसे होती है, मतलब ज़्यादा स्टोरेज वाली होती है। लेकिन इसमें सबसे
छोटा नमूना दर्शाया गया है कि अगर हम 16 वर्ड साइज की एक मेमोरी लें तो उसमें कैसे क्या प्रोसेस होता है उसके बारे में दर्शाने के लिए ये दिया गया है। अगर ये 16 बिट्स वाले जो सेल्स हैं, अगर ये एक जी बी मेमोरी में होते तो ये बहुत सारे हो जाते, लेकिन ये 16 बिट का दर्शाया गया है जिससे हम इसको समझ पाएँ। ये मेमोरी 16 लोकेशंस की दर्शाई गई है, जो हर एक लोकेशन 16 बिट्स की है, जो एक जी बी मेमोरी की तुलना में बहुत ही कम है। 16 bits only. 16 word size, एक वर्ड जो होता है वो 16 बिट्स, 32 बिट्स या 64 बिट्स का भी हो सकता है और वो 8 बिट्स का भी हो सकता है, लेकिन बाइट जो होता है वो फिक्स होता है, वो 8 बिट्स का होता है। तो हमेशा हम अगर मेमोरी को पढ़ना है तो हमको वर्ड का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और वर्ड भी जो 16 बिट्स वाला हो या फिर 32 बिट्स वाला हो तो ऐसे हम बोल सकते हैं। हम इन सबको बाइट्स तो नहीं बोल सकते, लेकिन वर्ड्स बोल सकते हैं। जो ये दी गई हैं इनको लोकेशंस बोलेंगे। इनको क्या बोलेंगे? इस मेमोरी की लोकेशन सेल। बल्कि ये बाइनरी नंबर में होती हैं। ये लोकेशन सेल जो होती हैं ये बाइनरी नंबर में होती हैं, जो कमेंट्स में बताया गया है। Size of each memory location is 16 bits यानी 2 बाइट्स। बताए ना कि हर एक वर्ड का यानी हर एक सेल का साइज क्या है, 16 bits. Compare with contemporary machine word size of 16 bits, 32, 64 bits. अभी बताया ना कि वर्ड का साइज क्या हो सकता है, 16 बिट, 32 बिट्स या 64 बिट्स में हो सकता है। यानी ये जो बताया गया है वर्ड मतलब एक लोकेशन सेल, एक लोकेशन सेल का साइज क्या हो सकता है, 32 बिट्स का हो सकता है, 64 का भी हो सकता है, 8 का भी हो सकता है और 16 का भी हो सकता है। लेकिन उस सेल को वर्ड बोलेंगे और एक लोकेशन बोलेंगे, मेमोरी में एक लोकेशन बोलेंगे। The size of this sample memory 16 word, इसका सैम्पल मेमोरी का साइज 16 वर्ड हो गया। अगर मेन मेमोरी से तुलना करें तो साइज विच इज़ एक सौ अट्ठाईस एम बी, दो सौ छप्पन एम बी, पाँच सौ बारह एम बी और मोर, मतलब एक सौ अट्ठाईस एम बी हो सकता है, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह और इससे भी ज़्यादा हो सकता है। In the diagram M A R is pointing to location ten. M A R जो है लोकेशन 10 को पॉइंट कर रहा है। इसके बारे में भी देखेंगे, तब तक ये सब पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। The last operation performed was read memory location 10 which is 65 in this, thus the content of M B R is also 65। अब इसके बारे में पढ़ते हैं क्या ये बता रहा है, कैसे क्या है, इसका प्रोसेस बताते हैं कि क्या है। सबसे पहले पीसी, यानी ये जो पीसी वाला Register है, Program Counter, ये सबसे पहले जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना होता है उसका एड्रेस रखता है। जिस लोकेशन के इंस्ट्रक्शन को या डाटा को लाना है तो उसका ट्रैक रिकॉर्ड रखता है। पीसी क्या रखता है, ट्रैक रिकॉर्ड रखता है, उसका एड्रेस रखता है। वही ट्रैक रिकॉर्ड एक एक करके एम ए आर Register को देता है। एम ए आर Register हर एक एड्रेस को फेच करने के बाद दूसरा एड्रेस फेच करता है। सबसे पहले प्रोग्राम काउंटर उस ट्रैक रिकॉर्ड को एम ए आर को देगा। उस ट्रैक रिकॉर्ड में जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है उसका रिकॉर्ड एम ए आर Register को देगा। Memory Address Resister वहाँ मेमोरी लोकेशन पर जा कर के एड्रेस को फेच कर लेगा, यानी एड्रेस बता देगा कि इस लोकेशन पर ये डाटा है, ये इंस्ट्रक्शन है और इसको एग्जीक्यूट करना है। अब Memory Buffer Register के द्वारा डाटा और इंस्ट्रक्शन को लाया जाता है। मेमोरी की टेन नंबर वाली लोकेशन पर 65 वैल्यू है, तो इस 65 वैल्यू को अब Memory Buffer Register में लाया गया, मतलब ये डाटा या इंस्ट्रक्शंस को लाती है और अपने में Store करती है। एम ए आर Register का क्या काम था? एम ए आर Register एड्रेस ढूंढती है और एड्रेस बताती है कि यहाँ से आपको डाटा लाना है और इसका एग्जीक्यूशन करना है। उस डाटा या इंस्ट्रक्शन को अगर इंस्ट्रक्शन होगा तो Instruction Register को देगा और अगर डाटा होगा तो Accumulator Register को देगा। अगर इंस्ट्रक्शन हुआ तो वो सबसे पहले Instruction Register में आएगा और वह डिकोड होगा। उस इंस्ट्रक्शन पर क्या काम करना है, क्या होना है, किस डाटा को क्या करना है, वो सारा Instruction Register में होगा कि उस पर क्या करना है। फिर वो फिर Instruction Register एक्यूमुलेटर को ये सब दे देगा। अब Accumulator Register उस पर अंकगणितीय या फिर लॉजिकल कार्य ए एल यू के द्वारा करेगा। और सी यू का काम क्या होता है, इसमें सब सी यू का काम तो बताया ही नहीं। तो सी यू का काम ये होता है,
सी यू कंट्रोल सिग्नल देता है जिससे सारे Register समय समय पर अपनी बारी बारी से काम करते हैं,
जिससे सारा काम वन बाय वन हो। अब ए एल यू के द्वारा Accumulator Register में इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होने के बाद में फिर से उसी तरीके से वापस भेजे जाते हैं। फिर Accumulator Register से उस डाटा को एम बी आर Register में या फिर इनपुट आउटपुट Register में, इसमें इनपुट आउटपुट Register तो नहीं दिया है लेकिन इनपुट आउटपुट Register में दे करके उसको बाहर भेजे जाते हैं, इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करके बाहर भेजा जाता है। अगर मेमोरी में Store करना है तो फिर एम ए आर Register फिर फेच करता है कि किस मेमोरी लोकेशन में उसको भेजना है, यानी Store करना है। मेमोरी लोकेशन ढूंढने के बाद फिर एम बी आर Register द्वारा उस लोकेशन में उस डाटा को भेज दिया जाता है एग्जीक्यूट होने के बाद। अब इन Codes को देख लेते हैं। High level language instructions to assembly machine language instructions. Assembly machine निर्देशों के लिए उच्च स्तरीय भाषा निर्देश। ये क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज के इंस्ट्रक्शन जो मशीनरी भाषा में इंस्ट्रक्शन को कन्वर्ट करते हैं। एक तरफ लिखा है ऑपरेशन कोड और एक तरफ है डेफिनेशन, यानी ऑपरेशन कि किस कोड से क्या काम होना है। सबसे पहले है LOAD. LOAD का क्या मतलब है? Load the accumulator with the content of memory. Accumulator register में मेमोरी का कंटेंट LOAD करना। और उसके बाद में है फिर Store. इसका मतलब है store the current value of accumulator in the memory. Accumulator से जो करंट वैल्यू है, जो उस समय वैल्यू है Accumulator Register में, उस वैल्यू को मेमोरी में Store करना। फिर उसके बाद में है ADD. ADD का मतलब क्या होता है? Add the value from memory to the accumulator. Memory से एक्यूमुलेटर में वैल्यू को ADD करना। अब इसको समझाने के लिए एक सैंपल लिया गया है।
A sample machine instruction for the assumed system for line 5 that is C बराबर A plus five in the program would be. अभी जो थोड़ी देर पहले सी लैंग्वेज की प्रोग्रामिंग की थी, सी लैंग्वेज में एक प्रोग्राम जो लिखा था उस प्रोग्राम में पाँचवें नंबर की लाइन पर सी बराबर ए प्लस बी लिखा है। और इस प्रोग्राम को अब देखें क्या है लोड, ऐड और Store, क्या क्या इसमें फंक्शन है। सबसे पहले लोड, सबसे पहले लिखा है लोड ए। अगर दिया गया है लोड ए तो उसका मतलब क्या होगा, load the content of memory location A to the accumulator register. मतलब जो ए लोकेशन पर जो डाटा है या इंस्ट्रक्शन है, डाटा को Accumulator Register में Store करना। Add B, add the contents of B to contents of accumulator and store results in accumulator. इसका मतलब ये हुआ कि मेमोरी लोकेशन बी, बी नंबर या कुछ है ऐसे लोकेशन, तो उस लोकेशन पर कोई भी इंस्ट्रक्शन या डाटा जो भी हो उसको एक्यूमुलेटर में दूसरे कंटेंट्स के साथ ऐड करना और उसके बाद में उनका जो रिजल्ट आए उसको भी Accumulator Register में Store करना। Store सी का मतलब है store the content into location C, यानी मेमोरी में जो सी लोकेशन है, वैसे बाइनरी फॉर्म में लोकेशन होती हैं बाइनरी नंबर के फॉर्म में, लेकिन इसमें ए और बी और सी दिखाया गया, मतलब कि वैल्यू को ए बी सी में डिफाइन किया गया है। Accumulator Register से उस वैल्यू को सी लोकेशन पर Store करना पड़ेगा। Let us assume that the above machine instructions are stored in three consecutive memory locations 1, 2 and 3 and the PC contains a value 1 which in turns is address of first these instructions. यह मानते हुए कि उपरोक्त मशीन निर्देश लगातार तीन मेमोरी स्थानों एक, दो और तीन में संग्रहित है और पीसी में मान एक है जो इन निर्देशों में से पहले का पता है, यानी अभी पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू वन है जो सबसे पहले वाले का पता है। पहले वाली लोकेशन जो ये चित्र में दिखाया गया है लोड ए, लोड ए किस में है, वन वाली लोकेशन पर है। लोकेशन वन की वैल्यू को एग्जीक्यूट करना है सबसे पहले, उसके बाद में फिर प्रोग्राम काउंटर टू होगा तो ऐड बी यानी दो वाली लोकेशन को ऐसे होगा। अब इसका एग्जीक्यूशन नीचे के दिए हुए स्टेप के अनुसार होगा। सबसे पहले हमको करना क्या है, fetch first instruction into CPU. पहले इंस्ट्रक्शन को सीपीयू में फेच करना है। तो सबसे पहले स्टेप वन है फाइंड और calculate the address of the first instruction in memory. MAR register द्वारा मेमोरी लोकेशन में जो नंबर वन वाला इंस्ट्रक्शन है या डाटा है उसको सबसे पहले फेच करना है। उसके बाद में उस एड्रेस को MAR register से MBR register को बताना है। In this machine example the next instruction address is contain in PC register. ये तो आपको पता है कि ये इंस्ट्रक्शन के ट्रैक को रखता है। इट कंटेन्स वन, और अभी इसने वन नंबर वाली लोकेशन को रखा है, मतलब कि वन नंबर वाली लोकेशन सबसे पहले एग्जीक्यूट होनी है। उसके बाद में जब पीसी की वैल्यू यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू दो हो जाएगी, यानी दो नंबर वाली लोकेशन को फिर एग्जीक्यूट करना होगा। वन नंबर में क्या है, which is the address of first instruction to be executed.
Bring the binary instruction to IR register. इसके लिए ये कुछ स्टेप्स हैं। बाइनरी इंस्ट्रक्शंस को आईआर Register में यानी Instruction Register में लाने के लिए कुछ नीचे स्टेप दिए हुए हैं। Passing the content of PC to memory address register so that the instruction pointed to by PC is fetched. ये तो सब आपको पता ही है। That is location one's content is fetched, मतलब वन लोकेशन का फेच एड्रेस Register के द्वारा कर लिया गया, फेच कर लिया गया। CPU uses memory read operation thus bring contents of location pointed by MAR 1 in this case to the MBR। अब CPU memory read operation उस लोकेशन पर करेगा जो MAR Register द्वारा पॉइंट की हुई है और उस लोकेशन का डाटा MBR Register में लाया जाएगा। Content of MBR is transfer to IR। अब MBR से IR में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। In addition PC is incremented to point our next instruction is sequence 2, इसलिए Program Counter की वैल्यू 2 हो जाएगी। मतलब अब दूसरे वाले इंस्ट्रक्शन के लिए एग्जीक्यूशन का कार्य होगा। पहले वाले तो Instruction Register में आ गया, अब दूसरे वाले पर कार्य होगा। उससे पहले अब एग्जीक्यूशन देखते हैं इसका। स्टेप 3 में है the IR has the instruction load A. IR में इंस्ट्रक्शन लोड ए अब है जो Instruction Register ऐसे डिकोड करेगा, load the content of address A in the accumulator register, यानी एड्रेस ए का जो डाटा है उसको Accumulator Register में लोड कर दो। स्टेप 4 में the address of operand that is 13, जो ऑपरेंड का एड्रेस है यानी जो डाटा का एड्रेस है वो 13 है, दैट इज ए, जो ए है, is transfer to MAR register, यानी एड्रेस Register में उस एड्रेस को सबसे पहले लाया जाएगा। अब उस 13 एड्रेस को फिच किया जाएगा एड्रेस Register द्वारा। स्टेप 5 में उस डाटा को जो MAR Register द्वारा स्पेसिफाई किया गया है अब उसको MBR Register में मेमोरी लोकेशन 13 से जो MAR Register द्वारा फेच किया गया है उसको लाया जाएगा। उसके बाद में डाटा को MBR से Accumulator Register में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। Thus the accumulator register is loaded with the content of location A. अब Accumulator Register में 5 वैल्यू जो लोकेशन 13 की है यानी लोकेशन ए की वो अब आ चुकी है। Now the instruction 1 execution is complete. अब इंस्ट्रक्शन 1 का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन दैट इज 2। अब जो दूसरा इंस्ट्रक्शन था Program Counter में यानी 2 नंबर वाली वैल्यू, तो अब उसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। उसके बाद में फिर पीसी की वैल्यू 3 हो जाएगी जब 2 वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा। This instruction is add B. अब जो दूसरे नंबर वाला है वो ऐड बी है, वो भी अब ऐसे ही आएगा और ऐसे ही सारी वैल्यू एग्जीक्यूट होंगी। अभी नीचे वाला देखते हैं। On execution of the instruction at memory location 3, जब सीपीयू में मेमोरी लोकेशन 3 का जो Store सी वाला इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा तो अब पीसी यानी Program Counter की वैल्यू 4 हो जाएगी। और अब जो ये लोकेशन सी में Store करने वाला है तो इसको अब मेमोरी लोकेशन सी पर उस डाटा की वैल्यू को Store कर दिया जाएगा जो रिजल्ट आया होगा ALU द्वारा एग्जीक्यूट यानी अर्थमेटिक लॉजिक इंस्ट्रक्शन यानी अंकगणितीय कार्य होने के बाद 5 और 2 जो जुड़े हैं उनकी वैल्यू 7 को अब मेमोरी लोकेशन मेमोरी लोकेशन सी में Store कर दिया जाएगा। यही होता है इंस्ट्रक्शन।